जय श्री कृष्णा, कैसे हैं आप सब? आपका स्वागत है satvik recipes में। नाश्ते के लिए Coconut dosa और दो तरह की हम chutney बनाने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले हम एक कप इतना चावल लेंगे बर्तन में, इसमें थोड़े से ही मेथी दाना डालेंगे। तो हमें बस दो तीन बार चावल को अच्छी तरह से पानी से धोकर लेना है। अब इसमें हम पानी डालेंगे और इसके ऊपर ढकन रखकर हमें चार पाँच घंटे के लिए चावल को अच्छे से भिगोने के लिए रख देना है। आधा कप यहाँ पर मैंने poha लिया है, इसमें हम पानी डालेंगे और इसे भी अच्छे से भिगोने के लिए रख देंगे। तो बस poha को आपको एक घंटा पहले भिगोने के लिए रख देना है। अब चार घंटे होने के बाद चावल में से पानी निकाल लेंगे। अब मिक्सी जार लेते हैं, इसमें हम भिगो के रखे हुए जो चावल है ना वो डालेंगे। इसी के साथ इसमें भिगो के रखा हुआ poha है वो डालेंगे। आधा कप ताज़े नारियल के यहाँ पर मैंने टुकड़े लिए हैं वो डालेंगे इसमें। बस इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे हमें एकदम से बारीक पीस लेना है। सिर्फ चावल का प्रयोग किया है, इसमें हमने कोई भी दाल का इस्तेमाल नहीं किया है। इसे हम बर्तन में निकाल लेते हैं। इसके ऊपर ढक्कन लगाएंगे और 12 घंटे के लिए इसे फर्मेंटेशन के लिए रख देना है। Dosa बनाने से पहले दो तरह की chutney बनाएंगे। तो सबसे पहले टमाटर और मूंगफली की chutney बना लेते हैं। पैन में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। अब इसमें हम पाव कप इतने मूंगफली है वो डालेंगे। इसी के साथ दो सूखी लाल मिर्च है वो भी डाल रही हूँ। अदरक का छोटा सा टुकड़ा डालेंगे और चुटकी भर इसमें हींग पाउडर है वो भी डालेंगे। तो बस इसे अच्छी तरह से भून लेते हैं। अब इसमें एक रफली चॉप किया हुआ टमाटर है वो डालेंगे। टमाटर हल्के गल जाने तक इसे हमें पका लेना है। बहुत ही अच्छी लगती है मूंगफली और टमाटर की chutney. अब यहाँ पर मैं एक बड़ा चम्मच इतना सफ़ेद तिल है वो डाल रही हूँ। तो बस इसे कुछ मिनट के लिए इसे हम स्टर फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर सारी चीज़ें हैं वो अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी हैं। जब ये रूम टेम्परेचर में आ जाएगी ना तब इसे हम मिक्सी जार में डालेंगे। इसमें थोड़ा सा नमक डालते हैं, थोड़ा सा पानी भी डालेंगे। तो मिक्सी का ढक्कन लगाकर हमें इसकी बारीक पेस्ट बना लेनी है। यहाँ पर मूंगफली और टमाटर की chutney तैयार है, इसे हम बाउल में निकाल लेंगे। अब हरी chutney बनाने के लिए पाउन कप इतना चॉप किया हुआ ताज़ा नारियल लिया है मैंने, जिसे हम मिक्सी जार में डालेंगे। इसमें ताज़े धनिया के पत्ते हैं वो भी डालेंगे, एक हरी मिर्च, अदरक का छोटा सा टुकड़ा, इसमें एक बड़ा चम्मच भुना हुआ चना दाल है वो डालेंगे, थोड़ा सा नमक, लगभग एक चम्मच इतना नींबू का रस डालेंगे ताकि इसमें थोड़ा खट्टापन आ जाए। तो बस इसे हम बारीक पीस लेते हैं। हरी chutney रेडी है तो इसे बाउल में निकाल लेंगे। दोनों chutney के ऊपर राई और कड़ी पत्ता का जो तड़का है वो डालेंगे और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। तो दोनों chutney तैयार हो चुकी हैं। तो अब dosa बना लेते हैं। अब dosa batter को चेक करते हैं जिसे मैंने ओवरनाइट रखा था। इसमें हम थोड़ा सा नमक और आधा चम्मच जितनी चीनी है वो डालेंगे। तो अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा dosa का बैटर तैयार है। तो फटाफट इसके डोसे बना लेंगे। यहाँ पर पैन अच्छे से गर्म है तो dosa का बैटर डालेंगे।
जब इसके ऊपर ना बबल्स आएंगे तभी हम इसके ऊपर घी या फिर तेल डालेंगे। अब इसके ऊपर ढक्कन रखते हैं और बस तीन चार मिनट के लिए इसे पकने देंगे। थोड़ी देर के बाद ढक्कन को निकाल लेते हैं। सिर्फ एक तरफ से इसे पकाना है। तो यहाँ पर dosa बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इसे हम निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म dosa के साथ दो तरह की chutney को सर्व करेंगे। बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी रहता है ये dosa, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। I hope आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे ज़रूर ट्राई करें। फिर मिलते हैं और एक नई रेसिपी के साथ।